यहाँ पर मैं आपको जितने भी क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा सभी क्वेश्चन एसएससी के अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे गए हैं और आप एसएससी का कोई भी एग्जाम दीजिए सभी एग्जाम्स के लिए बेहद इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर हम आज लोग सॉल्व करेंगे प्रमुख व्यक्तियों से संबंधित जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। और ये जो पूरा का पूरा हमारा कंटेंट है जनवरी 2024 तक जितने भी एसएससी के एग्जाम हुए बिल्कुल लेटेस्ट है, पूरा अपडेटेड कंटेंट है। तो आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए चलते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि कब मनाई जाती है? देखिए आपका देख सकते हैं यहाँ पर सीएचएसएल 2023 मार्च में आया था, उसके बाद सीएचएसएल 2023 अगस्त, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर सीजीएल टीयर वन में भी आया था। तो सभी 2023 में सीजीएल सीएचएसएल में दो बार इसी वर्ष आ गया, सीजीएल में भी आया है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी क्वेश्चन आपके लिए, ठीक है। आगे जो भी एग्जाम होंगे वहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसमें आंसर क्या होगा? देखिए स्वामी विवेकानंद की जो पुण्यतिथि होती है वो आपकी होती है इसमें चार जुलाई को, ठीक। कब होती है? चार जुलाई को। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर ध्यान रखना, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद जी का जन्म 12 फरवरी अठारह इनका जन्म दिवस याद रखें कब हुआ था? 12 फरवरी अठारह को, और मृत्यु 4 जुलाई 1902 ईस्वी को हुई थी, इसको ध्यान रखना, ठीक है। जन्म कब हुआ था? 12 जनवरी अठारह और मृत्यु 4 जुलाई 1902 को हुई थी कलकत्ता में, ठीक है। हार्ट अटैक आने से इनकी मृत्यु हो गई थी, इनकी मृत्यु कलकत्ता में हुई थी। वह रामकृष्ण परमहंस के मुख्य शिष्य और भिक्षु थे, ठीक है। तो ध्यान रखना स्वामी विवेकानंद जी के गुरु कौन थे? तो रामकृष्ण परमहंस थे, और इन्होंने जो है वेदांत और योग के भारतीय दर्शन का परिचय पश्चिमी दुनिया को कराया था, ठीक है। अठारह सौ तिरानवे में इन्होंने वाशिंगटन में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया था, ठीक है, जो कि इन्होंने काफ़ी इफेक्टिव तरीके से वहाँ पर अपना स्पीच दिया। तो अठारह सौ तिरानवे में धर्म संसद अमेरिका में हुई थी, उसमें स्वामी विवेकानंद जी गए थे। सभी पॉइंट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, आप लोग इनको ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे पैरेट ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इस तरह क्वेश्चन आप लोगों ने पहले भी पढ़ा होगा, ये भी सी एच एस एल दो हज़ार तेईस में ही पूछा गया है। तो पैरेट ऑफ इंडिया या फिर तो भारत का तोता, ठीक है, किसको कहते हैं? तो ये है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो को दो है पैरेट ऑफ इंडिया कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखेंगे अमीर खुसरो के बारे में सब कुछ। तो अमीर खुसरो का जन्म जो है बारह सौ तिरपन ईस्वी में पटियाली कासगंज उत्तर प्रदेश में हुआ था। कहाँ पर? कासगंज उत्तर प्रदेश, इसको ध्यान रखना कि इनका जन्म कहाँ हुआ है, कासगंज उत्तर प्रदेश में हुआ था बारह सौ तिरपन में अमीर खुसरो। अमीर खुसरो जो है बलबन, जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी के समकालीन थे। खुसरो को हिंदी के खड़ी बोली का प्रथम कवि माना जाता है, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना कि जो अमीर खुसरो हैं इनको हिंदी खड़ी बोली का प्रथम कवि माना जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो हिंदी खड़ी बोली का प्रथम कवि कौन है? अमीर खुसरो है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके अलावा खालिक बारी खुसरो की पहेलियाँ, मुकरिया, श्रृंगारी, दो सुखने, गजल, ख्याल, कव्वाली, रुबाई आदि खुसरो की ये सभी रचनाएं यहाँ पर दी गई हैं। खुसरो को भारत का आवाज़ या फिर भारत का तोता या तूतिए हिंद, ये सब आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। भारत की आवाज़ कहते हैं, भारत का तोता भी कहा जाता है, तूतिए हिंद भी कहते हैं, ठीक है।
पैरट ऑफ इंडिया, तो सब कुछ आप लोग इनके बारे में ध्यान रखेंगे। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? कासगंज, उत्तर प्रदेश में। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, इनको ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, कौन एक रोमन कैथोलिक मिशनरी था या थी जिन्होंने अपने अधिकांश जीवन में बंगाल में काम किया था? ठीक है, तो ये कौन है? रोमन कैथोलिक मिशनरी जो बंगाल में काम करते थे। ये भी सी एच एस एल 2023 का क्वेश्चन है। तो ये कौन है? ये है मदर टेरेसा। ठीक है, मदर टेरेसा हैं, इनको मदर टेरेसा कहा जाता है। ये थी रोमन कैथोलिक और ये हमेशा लगभग मतलब ज़्यादातर जीवन अपना बंगाल में ही इन्होंने काम किया था। मदर टेरेसा के बारे में जानेंगे यहाँ पर। तो मदर टेरेसा एक रोमन कैथोलिक मिशनरी थी। इन्होंने अपना अधिकांश जीवन बंगाल में काम करते हुए बिताया, इसलिए 4 सितंबर 2016 को कलकत्ता की संत टेरेसा के रूप में सम्मानित किया गया। ठीक है, कलकत्ता की संत टेरेसा के रूप में सम्मानित किया गया। तो इनको जो है कलकत्ता की संत, ठीक है, इनको संत का टाइटल दिया गया था 4 सितंबर 2016 में। ठीक है, मदर टेरेसा ने एक अल्बानियाई भारतीय कैथोलिक नन और मिशनरी ऑफ चैरिटी की स्थापना की थी। इनका जन्म 26 अगस्त 1910 में ऑटोमन साम्राज्य, वर्तमान में उत्तरी मेसोडेनिया में हुआ था। ठीक है, तो बस आपको ज़्यादा नहीं ध्यान रखना है। मदर टेरेसा ने जो है अपना अधिकतर कार्य जो है बंगाल में किया और इनका जन्म कब हुआ, इनको जो है संत की उपाधि कब दी गई थी, तो 4 सितंबर 2016 को। इससे अब आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे, अगला पॉइंट है, क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ तिरपन में महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के राज्याभिषेक समारोह में प्रस्तुति देने के लिए किस नृत्यांगना को बुलाया गया था? तो उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है, काफ़ी यहाँ पर देखेंगे सिलेक्शन पोस्ट फेज 11 का क्वेश्चन है, 2023 में ही पूछा गया है। तो महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के राज्याभिषेक के समारोह में प्रस्तुति देने के लिए किसको बुलाया गया था? तो ये थी कमला लक्ष्मी नारायणन। कौन है, इनका नाम क्या है? कमला लक्ष्मी नारायणन। सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे उन्नीस सौ तिरपन में महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के राज्याभिषेक समारोह में प्रस्तुति देने के लिए नृत्यांगना कमला लक्ष्मी नारायणन को बुलाया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पद्म विभूषण और पद्म पद्म भूषण और पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित सोनल मानसिंह भरतनाट्यम के अलावा किस नृत्य की कुशल नृत्यांगना है? यानी कि सोनल मानसिंह जो हैं ये भरतनाट्यम से संबंधित है ही, इसके अलावा और किससे संबंधित है? आपका सीजीएल 2023 बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन बिल्कुल लेटेस्ट हैं, ठीक है। और हमेशा मैं आपको इसी तरीके के क्वेश्चन जीएस में सॉल्व करा रहा हूँ, बिल्कुल लेटेस्ट वाले। तो अगर आप लोग एसएससी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आपके एसएससी के लिए कोई भी एग्जाम हो, ठीक है, इंग्लिश की भी क्लासेस लगातार चल रही हैं, ठीक है, तो आप लोग सभी क्लासेस को अच्छे से लगाइए, अपनी नोट्स तैयार करिए, रिवाइज कीजिए, आप अच्छा कर पाएंगे अपने एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा? तो जो सोनल मानसिंह हैं वो जो है ये सोनल मान सिंह जो है भरतनाट्यम के साथ साथ कथकली से भी संबंधित थी, ठीक है। भरतनाट्यम और कथकली की एक कुशल नृत्यांगना थी। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए पद्म विभूषण और पद्म पद्म भूषण और विभूषण पुरस्कार से सम्मानित सोनल मान सिंह भरतनाट्यम और उड़ीसा नृत्य की कुशल नृत्यांगना, ठीक है। ये गलत हो गया क्या, उड़ीसा होगा, ठीक है, यहाँ पर ओडिसी, अच्छा यहाँ पर जो है ओडिसी होगा, आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। ओडिसी यहाँ पर करेक्ट होगा, भरतनाट्यम और उड़ीसी से संबंधित हैं। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर अगला है, इसमें देखेंगे कौन संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिष्ठित लिंकन सेंटर हॉल में प्रदर्शन के लिए आमंत्रित होने वाले पहले भारतीय थे। तो यहाँ पर देखेंगे संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिष्ठित लिंकन सेंटर हॉल में, ठीक है, प्रदर्शन के लिए आमंत्रित होने वाले पहले भारतीय कौन बने थे। तो ये भी सीजीएल 2023 का क्वेश्चन है, ठीक, बिल्कुल लेटेस्ट। तो इसका आंसर क्या होगा, देखिए एम एस सुब्बालक्ष्मी, रविशंकर, बिस्मिल्लाह खान और जाकिर हुसैन। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बिस्मिल्लाह खान, ठीक है। इनको जो है प्रतिष्ठित लिंकन सेंटर हॉल में प्रदर्शन के लिए आमंत्रित किया गया था। तो यहाँ पर आगे देखेंगे बिस्मिल्लाह खान संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिष्ठित लिंकन सेंटर हॉल में प्रदर्शन के लिए आमंत्रित होने वाले पहले भारतीय हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसे भारत का फ्लाइंग सिख कहा जाता है। तो काफ़ी आप लोगों को पता भी होगा कौन है ये, ठीक है। एसएससी जीडी 2023 का क्वेश्चन है। तो मोहिंदर सिंह, जोगिंदर सिंह, अजीत पाल सिंह, मिल्खा सिंह। तो इसका आंसर क्या होगा, मिल्खा सिंह। मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है। जानेंगे इनके बारे में। तो देखिए मिल्खा सिंह भारतीय धावक थे। इन्होंने रोम के 1960 ग्रीष्म ओलंपिक और टोक्यो के 1964 ग्रीष्म ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। फ्लाइंग सिख नाम से मशहूर मिल्खा सिंह ने उन्नीस सौ अट्ठावन में देश के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है कब पहला गोल्ड मेडल जीता था, तो उन्नीस सौ अट्ठावन में, ठीक है। और फ्लाइंग सिख मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख कहा जाता है और उन्नीस सौ अट्ठावन में इन्होंने अपना पहला गोल्ड मेडल जीता था, ठीक, इसको ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित शख्सियतों में से कौन एक प्रसिद्ध भारतीय पादप क्रिया विज्ञानी और भारतीय विज्ञानी हैं, ठीक है। तो ये पादप जो पादप क्रिया विज्ञानी हैं, प्लांट साइकोलॉजिस्ट, आप सभी को पता होगा इनका नाम क्या है, ये भी सी एच एस एल दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन है। C N R Rao, C V Raman, J C Bose, J R T Tata. तो कौन है, ये हैं जगदीश चंद्र बोस, जे सी बोस, ठीक है। ये भारत में एक महान पादप विज्ञानी बने थे, ठीक है। आगे देखेंगे इसमें तो जे सी बोस एक प्रसिद्ध भारतीय पादप क्रिया विज्ञानी यानी कि प्लांट साइकोलॉजिस्ट और भौतिक विज्ञानी थे। तो इनके बारे में बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक होता है क्रेस्कोग्राफ, ठीक है, क्रेस्कोग्राफ का आविष्कार भी जेसी बोस ने किया था, इसको ध्यान रखना। अगला पॉइंट है मोहन दास करमचंद गांधी का जन्म किस वर्ष हुआ था, ठीक है। तो महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था, सी एच एस एल दो हज़ार तेईस में क्वेश्चन, ठीक है। अट्ठारह सौ उन्यासी, अठारह सौ उनहत्तर, सोलह सौ उनसठ और अट्ठारह सौ नवासी। तो कब हुआ था, तो इनका जन्म जो है महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था, अट्ठारह सौ उनहत्तर में, आप लोग इसको ध्यान रखना। आगे बढ़ेंगे तो इनका जन्म जो है अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि कौन एक प्रसिद्ध भारतीय नृत्य निर्देशक यानी कोरियोग्राफर, नृत्य निर्देशक हैं? तो यह जो कोरियोग्राफर है ये आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी पूछा था कई बार, ठीक है। तो कोरियोग्राफर यानी कि नृत्य निर्देशक तो कौन है? सरोज खान, माधुरी दीक्षित, काजोल, श्रेया घोषाल। ये भी एम टी एस हवलदार 2022 क्वेश्चन है, तो इसका आंसर होगा सरोज खान, ठीक है। सरोज खान जो हैं एक प्रसिद्ध भारतीय नृत्य निर्देशक हैं, निर्देशक थी, ठीक है। सरोज खान पूर्व नाम इनका था निर्मला नागपाल, ठीक है। इनका पुराना नाम क्या है? निर्मला नाग नागपाल एक प्रसिद्ध भारतीय नृत्य निर्देशक कोरियोग्राफर थी। इनका जन्म जो है आपको ज़्यादा नहीं ध्यान रखना है, ठीक है। तीन बार टेस्ट कोरियोग्राफी के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी दिया जा चुका है। तो बस इतना ध्यान रखना कि जो सरोज खान है या फिर इनका पुराना नाम क्या है, निर्मला नागपाल, और ये एक प्रसिद्ध कोरियोग्राफर है। अगला पॉइंट, बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान आमार सोनार बंगला किसने लिखा है? तो बस इन्हों को वही लिखे हैं, कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक है। आपको पता होगा भारत का भी इन्होंने लिखा है और बांग्लादेश का भी। ये भी आपका सी जी एल टीयर वन दो हज़ार सोलह, सी पी ओ साई दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है और भी कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे स्वदेशी आंदोलन का प्रभाव बंगाल के सांस्कृतिक क्षेत्र में देखने को मिला। बंगाल साहित्य के लिए यह समय स्वर्णकाल जैसा था। गुरु रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसी समय, ठीक है, आमार सोनार बंगला, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने आमार सोनार बंगला नामक गीत लिखा जो उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान बना। तो उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का राष्ट्रगान बना था। रविन्द्रनाथ टैगोर को उनको गीतों का संकलन गीतांजलि, ठीक है, गीतांजलि जो पुस्तक है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये किसकी है? रविन्द्रनाथ टैगोर की है। इसको नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है और एग्जाम में बहुत बार पूछी गई गीतांजलि, ठीक है। तो ध्यान रखना गीतांजलि पुस्तक रविन्द्रनाथ टैगोर की है और जनगण मन भी इसी में से लिया गया है, ठीक है। और इसे जन्म जनगण मन जो है भारत का राष्ट्रीय गान 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था, ठीक, इसको ध्यान रखना 24 जनवरी 1950 को। सभी पॉइंट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है भारत का मेट्रो मैन किसे कहा जाता है, ठीक है। 2020 में आया था जेई के एग्जाम में, तो J R D Tata, Indira Gandhi, E Sreedharan, Ahmad Sen, ठीक है। तो ये कौन है? तो भारत के मेट्रो मैन किसको कहते हैं? ई श्रीधरन को। ई श्रीधरन को जो है भारत का मेट्रो मैन कहा जाता है, आपको पता होगा। तो इन्होंने ही मेट्रो को बनाने में मतलब मदद की थी। देखेंगे इनके बारे में। ई श्रीधरन भारत के एक प्रख्यात सिविल इंजीनियर हैं। उन्नीस सौ पंचानवे से 2012 तक दिल्ली मेट्रो के निदेशक रहे, ठीक है। उन्हें भारत का मेट्रो मैन कहा जाता है। भारत सरकार ने उन्हें 2001 में पद्मश्री और 2008 में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया था। जो ई श्रीधरन है, जब 2000 मतलब जो आपका बंगाल में पहली ट्रेन चलाई गई थी मेट्रो, तो उसमें जो है इन्होंने ही पूरा काम देखा था, ठीक है, मेट्रो के निदेशक थे, ठीक है। तो इन्हीं की देख रेख में सब मेट्रो बनी थी पहली बार, इसीलिए इनको भारत का मेट्रो मैन भी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसी नेता की प्रतीक्षा मत करें, अकेले करो व्यक्ति से व्यक्ति द्वारा, ठीक है। किसी नेता की प्रतीक्षा ना करें, अकेले करो व्यक्ति से व्यक्ति द्वारा। इस पंक्ति को किसने कहा था? तो भाई देखेंगे, ये जेई में पूछा गया था 2020 में। स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस, मदर टेरेसा और दयानंद सरस्वती। तो किसी नेता की प्रतीक्षा मत करें, अकेले करो व्यक्ति से व्यक्ति द्वारा, ठीक है। तो इसको कहा था मदर टेरेसा ने। किसने कहा था? मदर टेरेसा ने, ध्यान रखना। किसी नेता की प्रतीक्षा मत करो, अकेले करो व्यक्ति से व्यक्ति द्वारा। Do not wait for leaders, do it alone, person to person. यह प्रमुख मदर टेरेसा मदर टेरेसा के द्वारा कहा गया था। और शांति दूत की, शांति की दूत और मानवता की प्रतिमूर्ति मदर टेरेसा 26 अगस्त 1910 को इनका जन्म मेसिडोनिया में हुआ था। वास्तविक नाम इनका ध्यान रखना अन्येजे गोंजा बोयाजियू, ठीक है। इनका जो है आपसे एग्जाम में नाम पूछा जा सकता है, वास्तविक नाम, तो इसको ध्यान रखना, ठीक है। इनका नाम क्या है? अन्योज अन्येजे गोंजा बोजा जियू, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसका नाम जरूर याद रखना मदर टेरेसा का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस वर्ष तिब्बती आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा को आश्रय दिया था, ठीक है। तो जो तिब्बती गुरु दलाई लामा है, इनको भारत ने कब आश्रय दिया था, आपको ये बताना है, ठीक है। देखिए बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसका आंसर क्या होगा? तो उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ उनसठ। तो इनको जो आश्रय दिया था भारत ने, कब दिया था? उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक है। उन्नीस सौ उनसठ में भारत ने तिब्बती गुरु दलाई लामा को भारत में आश्रय दिया था, तो उन्नीस सौ उनसठ ध्यान रखना। देखेंगे तो दलाई लामा तिब्बती बौद्ध धर्म की गेलुम्पा परंपरा से संबंधित है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कौन सी परंपरा है? तो ये है गेलुम्पा परंपरा, ठीक है, गेलुम्पा परंपरा से संबंधित हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो तिब्बत में सबसे बड़ी और सबसे प्रभावशाली परंपरा है। तिब्बती बौद्ध धर्म के इतिहास में केवल चौदह दलाई लामा हुए हैं, एक भी ध्यान रखना कि कितने दलाई लामा हुए हैं, तो केवल चौदह, ठीक है, चौदह दलाई लामा हुए हैं। 1950 में चीन द्वारा तिब्बत पर किए गए हमले के पश्चात दलाई लामा उन्नीस सौ उनसठ में हजारों अनुयायियों के साथ भारत आ गए थे, ठीक है। तो उन्नीस सौ उनसठ में इन्होंने भारत में शरण ली थी हजारों अनुयायियों के साथ। भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में निर्वासन में तिब्बती सरकार बनाने की अनुमति दी थी, ठीक है। तो इनको जो है धर्मशाला में इन्होंने आश्रय लिया था हिमाचल प्रदेश में, कब? उन्नीस सौ उनसठ में। ये चौदहवें दलाई लामा, ठीक है, कुल चौदह दलाई लामा हुए हैं, इनको ध्यान रखना। और ये सब किससे संबंधित हैं? गेलुम्पा परंपरा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन सभी पॉइंट को आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, दलित समुदाय के अधिकारों के लिए लड़ाई निम्नलिखित में से किसने लड़ी थी, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे, अभी एम टी एस क्वेश्चन है, तो आपको पता होगा यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा भीमराव अंबेडकर ने की थी। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना, देखिए महात्मा गांधी ने भी बहुत सारे काम दलितों के लिए किए थे, ठीक है, महात्मा गांधी ने भी बहुत काम किया था। आगे बढ़ेंगे, फिलहाल भीमराव अंबेडकर का नाम ज़्यादा होता है तो इनको ध्यान रखना, भीमराव अंबेडकर, ठीक है। भीमराव अंबेडकर एक प्रख्यात वकील, अर्थशास्त्री और समाज सुधारक थे। इन्होंने जीवन भर दलितों के अधिकारों के लिए संघर्ष किया। उन्होंने 1930, 31 और 32 में तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा व्यक्ति है जिसने, देखिए मैं यहाँ पर आपको दो तीन चीज़ें बता देता हूँ। तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे, एक हुआ था 1930 में, दूसरा हुआ था 1931 में और तीसरा हुआ था 1932 में। इनको ध्यान रखना, सन पूछा जाता है कि पहला कब हुआ था, दूसरा कब हुआ था, ठीक है। गोलमेज सम्मेलन तो आपके जो भीमराव अंबेडकर हैं तीनों में शामिल हुए थे, ठीक है। तीनों में ये पूछा जाता है कि तीनों गोलमेज सम्मेलन में भारत की तरफ से कौन गया था, तो वो थे भीमराव अंबेडकर। ये पूछा जाता है कि कांग्रेस की तरफ से, मतलब कांग्रेस किस गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुई थी, तो दूसरे वाले में, ठीक है। महात्मा गांधी गए थे दूसरे गोलमेज सम्मेलन में, लेकिन वहाँ पर उनको जाने से कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ठीक है, कुछ कर नहीं पाए वहाँ पर, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना कि कांग्रेस जो है दूसरे में गई थी, दूसरे में कांग्रेस ने हिस्सा लिया था और बाकी तीनों में भीमराव अंबेडकर ने, ठीक। अगला क्वेश्चन है, आदि कवि पंपा ने अपनी रचनाएं निम्नलिखित में से किस भाषा में की हैं? तो जो पंपा नामक कवि हैं इन्होंने अपनी रचनाएं जो हैं किसमें की हैं? मलयालम, कन्नड़, तेलुगु, तमिल। तो इसका आंसर होगा कन्नड़ भाषा में, ठीक है। तो पंपा नामक कवि जो हैं इन्होंने कन्नड़ भाषा में अपनी रचनाएं की हैं, ठीक है। इनके बारे में जानेंगे यहाँ पर। तो पंपा कन्नड़ के आदि कवि थे, कन्नड़ के, ठीक है। इनका समय 10वीं सदी के लगभग माना जाता है। कन्नड़ साहित्य में उनका काल पंप युग कहलाता है, ठीक है। जिस समय थे उस समय को कन्नड़ साहित्य में पंप युग के नाम से जानते हैं, ठीक है। कन्नड़ साहित्य में इसको जो है स्वर्ण युग माना जाता है। पंप युग के तीन कवि पंप, पोन्न, रत्न, ठीक है, सम्मिलित रूप से रत्नत्रयी कहा जाता है। तो इनको ध्यान रखना कि जो पंप युग है, पंप युग के तीन कवि थे, पंप, पोन्न, रत्न, रन्न, ठीक है, पन, पंप, पोन्न, रन्न, ठीक है। इनको जो है रत्नत्रयी नाम से जाना जाता है, इसको ध्यान रखना, ठीक, कि रत्नत्रयी कौन है, तो पंप, पोन्न, रन्न, ठीक है, इसको ध्यान रखना। आगे बढ़ेंगे, भारतीय खिलाड़ी भवानी देवी किस खेल से संबंधित हैं? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आ भी चुका है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? तलवारबाजी, मुक्केबाजी, नौकायन, कुश्ती। तो तलवारबाजी से जो भवानी देवी हैं ये तलवारबाजी से संबंधित हैं। सी एच एस एल 2021 में और भी कई बार पूछा जा चुका है, ठीक। आगे बढ़ेंगे तो चदल वदा अनंधा सुंदर सुंदरा रमन भवानी देवी, इनका पूरा नाम है भाई, थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। तो सिंपल था, इनको ध्यान रखना, भवानी देवी, ठीक है, इनका पूरा नाम यह है। इनका जन्म जो है उन्नीस सौ तिरानवे चेन्नई, तो इसको ध्यान रखना कि चेन्नई तमिलनाडु से संबंधित हैं।
ये तलवारबाज हैं, ठीक है, भारतीय महिला तलवारबाज हैं। और सी ए भवानी देवी भारत की तरफ से टोक्यो ओलंपिक 2020 में तलवारबाजी खेल का प्रतिनिधित्व करने वाली एकमात्र महिला थी, ठीक है। तो टोक्यो ओलंपिक 2020 में तलवारबाजी की तरफ से भारत से शामिल होने वाली एकमात्र महिला थी भवानी देवी, इनको ध्यान रखना, ठीक है। और ये जो है चेन्नई तमिलनाडु से संबंधित है, इनका ध्यान रखना है राज्य, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मारियो डी मिरांडा गोवा राज्य के कौन थे? तो जो मारियो डी मिरांडा हैं ये डिजाइनर थे, कार्टूनिस्ट थे, गायक थे, कवि थे, कौन थे? तो ये आपके जो है मारियो डी मिरांडा, ये आपके जो है एक कार्टूनिस्ट थे, ठीक है, गोवा में एक कार्टूनिस्ट थे। आगे बढ़ेंगे तो इनको ध्यान रखना, मारियो डी मिरांडा। तो मारियो डी मिरांडा गोवा राज्य के कार्टूनिस्ट थे। इनका जन्म दमन में हुआ था। इनके द्वारा बनाए गए cartoon the Times of India और इकोनॉमिक्स टाइम में प्रकाशित होते आए हैं, ठीक है। तो इनको ध्यान रखना, ये कार्टूनिस्ट हैं और कहाँ संबंधित? गोवा से, मारियो डी मिरांडा, ठीक। अगला क्वेश्चन है, बांग्लादेश ग्रामीण बैंक के संस्थापक कौन है? ठीक है, तो बांग्लादेश ग्रामीण bank professor Mohammad Yunus, professor Mohammad Shah, professor Mohammad Zaheer, professor Mohammad Ghawas. तो कौन होगा इसका आंसर? तो ये है भाई प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, बांग्लादेश ग्रामीण बैंक के संस्थापक प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, इनका ध्यान रखना। आगे चलते हैं, मोहम्मद यूनुस एक बांग्लादेशी सामाजिक उद्यमी, नोबेल शांति पुरस्कार इनको मिला था 2006 में, से सम्मानित ग्रामीण बैंक बांग्लादेश के संस्थापक हैं कब? उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक है। और ये बैंक गरीबी के काम करने, गरीबी को कम करने के लिए उच्च ब्याज के बोझ के बिना छोटे ऋण प्रदान करता है। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं ध्यान रखना है, बस बांग्लादेश ग्रामीण बैंक जो है उसकी स्थापना मोहम्मद यूनुस ने की थी। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन, किस प्रसिद्ध विज्ञानी कहानी लेखक द्वारा अहमदाबाद में भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला में प्राध्यापक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया गया था? ये कौन थे जिन्होंने अहमदाबाद में भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला में प्राध्यापक के रूप में कार्य किया था? ठीक है, तो Jules Verne, H G Wells, Isaac Asimov और आर्थर सी क्लार्क। ठीक है, तो ये कौन होंगे? ये हैं आपके आर्थर सी क्लार्क। ठीक है, इनको ध्यान रखना, आर्थर सी क्लार्क। ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो आर्थर सी क्लार्क एक प्रसिद्ध ब्रिटिश विज्ञान कथा लेखक हैं। उन्नीस सौ इकसठ में इन्हें कलिंग पुरस्कार भी मिल चुका है। ठीक है, और विश्व में विज्ञान को लोकप्रिय बनाने के लिए इन्हें यूनेस्को से भी पुरस्कार मिल चुका है। ये अहमदाबाद में भौतिकी अनुसंधान प्रयोगशाला में प्राध्यापक के रूप में कार्य कर चुके थे। इनका नाम क्या है? Arthur C Clarke. अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसे मनोविश्लेषण के जनक के रूप में जाना जाता है? ठीक, तो मनोविश्लेषण के जनक कौन है ये आपको बताना है। ठीक है, तो लुई पास्चर, ग्रेगर मेंडल और सिगमंड फ्रायड, जेम्स चैडविक। तो इसका आंसर होगा सिगमंड फ्रायड। क्या होगा? सिगमंड फ्रायड। इनको मनोविश्लेषण के जनक कहा जाता है। ठीक, इसको ध्यान रखना। आगे देखते हैं, तो सिगमंड फ्रायड को मनोविश्लेषण का जनक कहा माना जाता है और ये ऑस्ट्रिया के निवासी हैं। इनकी बहुचर्चित पुस्तक इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम, ये इनकी पुस्तक याद रखना, इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम, ये सिगमंड फ्रायड की पुस्तक है। इस पुस्तक में उन्होंने बताया कि सपने हमारे अतृप्त इच्छाओं के प्रतिबिंब होते हैं। फ्रायड ने मनोविज्ञान को एक स्वतंत्र विषय का दर्जा प्राप्त कराया था। इसको भी ध्यान रखना कि फ्रायड ही थे जिन्होंने मनोविज्ञान को एक अलग विषय का दर्जा दिलाया, ठीक है, बस इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक। अगला क्वेश्चन, जेन कोम किस स्टार्टअप के सह संस्थापक हैं? जेन कोम, ठीक है, तो जेन कोम ने किस कंपनी की स्थापना की थी? माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, फेसबुक और व्हाट्सएप, ठीक है। तो जो जेन कोम हैं इन्होंने व्हाट्स ये व्हाट्सएप के सह संस्थापक हैं। जेन कोम, आप लोग व्हाट्सएप यूज करते हैं तो उसके सह संस्थापकों में जेन कोम का भी नाम होता है, ठीक है। देखेंगे यहाँ पर तो जेन कोम व्हाट्सएप मैसेंजर के सह संस्थापक हैं। जेन कोम ने ब्रायन एक्टन, ठीक है, तो कौन कौन लोग थे? ब्रायन एक्टन और जेन कोम, ये लोग मिलकर के व्हाट्सएप का विकास इन्होंने किया था, ठीक है। तो दोनों नाम याद रखना, जेन कोम और ब्रायन एक्टन। देखिए अगर दोनों ऑप्शन में आ जाए तो आप ब्रायन एक्टन को लगाएंगे, अगर एक ही रहे तो चाहे जेन कोम चाहे ब्रायन एक्टन, कोई मिले इनको लगा देना, ठीक है। व्हाट्सएप स्मार्टफोन पर चलने वाली एक तीव्र मैसेजिंग सेवा है और व्हाट्सएप को फेसबुक ने 2014 में खरीद लिया था, ठीक है। फेसबुक ने व्हाट्सएप को 2014 में खरीद लिया था, इसको ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का निधन कब हुआ था, ठीक है। तो 13 जनवरी 1945, 30 जनवरी 1948, 4 मई 1949, 30 जून 1946। तो अगर आपको सन भी याद है तब भी काम चल जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, 1948, ठीक है, 30 जनवरी 1948 महात्मा गांधी का निधन, ठीक है, 1948 में, 30 जनवरी 1948। आगे बढ़ेंगे तो इनका जन्म याद रखना 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को और मृत्यु 30 जनवरी 1948 को हुई थी। ये भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के एक प्रमुख राजनीतिक आध्यात्मिक नेता थे। राजनीतिक और सामाजिक प्रगति, बाकी इतना ध्यान रखना, ठीक है। बाकी महात्मा गांधी से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। निम्नलिखित में से किसे नाइटेंगल ऑफ इंडिया के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो जो नाइटेंगल ऑफ इंडिया है कौन है? तो ये हैं आपकी इंदिरा गांधी, मदर टेरेसा, नीरजा मिश्रा और सरोजिनी नायडू, ठीक है। तो आपको पता होगा कि सरोजिनी नायडू को जो है नाइटेंगल ऑफ इंडिया कहा जाता है, ठीक है। आगे देखेंगे <clears throat> तो नाइटेंगल ऑफ इंडिया या भारत कोकिला, ठीक है, इसको ध्यान रखना, बहुत बार एग्जाम में भारत कोकिला आता है, नाइटेंगल ऑफ इंडिया आता है। ये जो है सरोजिनी नायडू को कहा जाता है। इनका जन्म कब हुआ था? 13 फरवरी अठारह सौ उन्यासी को हैदराबाद में, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना कि इनका जन्म हैदराबाद में हुआ था। सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थी, ठीक है। तो जो सरोजिनी नायडू हैं ये किसी भी राज्य की पहली महिला राज्यपाल और उत्तर प्रदेश की भी पहली महिला राज्यपाल हैं, ठीक है।
1925 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, ठीक है, तो इनको ध्यान रखना कि 1925 में जो है कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था उसमें पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी, ठीक है। पहली, देखिए पहली महिला अध्यक्ष 1917 में कौन थी? एनी बेसेंट थी, जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। लेकिन अगर कहा जाए कि पहली भारतीय महिला कौन अध्यक्ष बनी थी तो ये थी 1925 में सरोजिनी नायडू, ठीक है। इनको ये कानपुर अधिवेशन था, इसको ध्यान रखना, ठीक है। प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी। एक प्रसिद्ध राजनेता के साथ साथ वो कुशल लेखिका भी थी। उनकी प्रमुख रचनाएं द गोल्डन प्रेसोल्ड, ठीक है, तो इनकी रचनाएं भी आप लोग हो सके तो याद रखना, द गोल्डन प्रेसहोल्ड और प्लान क्वीन बियरर्स कविता है, द बर्ड ऑफ टाइम, इनको जो है आप लोग ध्यान रखेंगे, सभी इनकी रचनाएं हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। 1925 में इन्होंने ये मतलब कानपुर अधिवेशन में पहली भारत की पहली महिला अध्यक्ष भी बनाई गई थी। इनका जन्म हैदराबाद में हुआ था। इनको नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, भारत कोकिला आदि नामों से जाना जाता है। और ये है आज का भाई लास्ट क्वेश्चन। और प्लीज़ अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, ठीक है। और प्लीज़ आप लोग जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। और यहाँ पर आपके लिए इंग्लिश की भी क्लासेस लगातार चल रही हैं, उनको भी आप लोग लगाते रहिए। एक बार आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर देखिए आपको सब कुछ प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, ठीक है। हर एक कैटेगरी वाइज मैंने सब कुछ बांट रखा है, तो वहाँ पर जाइए, अपनी तैयारी को अच्छे करें, ठीक है। तो फिलहाल इस क्वेश्चन की बात करते हैं, दिलीप कुमार का असली नाम क्या है, ठीक है। तो देखेंगे यूसुफ खान, दिलीप कुमार, मोहम्मद कैफ, रवि बजाज, ठीक है। तो दिलीप कुमार है, इनका ओरिजिनल नाम है यूसुफ खान, ठीक है। तो ये जो है नाम बदल बदल के आते रहते हैं, यूसुफ खान, ठीक है। देखेंगे दिलीप कुमार के जन्म का नाम मोहम्मद यूसुफ खान है, ठीक है। उनका जन्म पेशावर पाकिस्तान में हुआ था। इन्होंने हिंदी फिल्मों में काम करने के लिए अपना नाम बदलकर दिलीप कुमार कर लिया। उन्हें भारतीय फिल्मों के सर्वोच्च सम्मान दादा भाई साहब दादा साहब फाल्के पुरस्कार भी दिया जा चुका है, ठीक है। और इसके अलावा इनको पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान इम्तियाज़ भी दिया जा चुका है, ठीक है। तो ये लोग नाम बदल के आते रहते हैं और यहाँ पर अच्छा खासा पैसा भी कमाते हैं, ठीक है। तो ये थे सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे गए थे। फिर इसके बाद मैं कोई और दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए लेकर के आऊँगा, तो आप लोग पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, all the best.